Welcome friends, Rbse class tenth के सोल्ड model paper के पार्ट फोर में आपका स्वागत है। इस पार्ट में हमने आपके लिए क्वेश्चन नंबर 21, 22 और 23 के आंसर्स प्रिपेयर किए हैं। आपके क्वेश्चन नंबर 21 में दिया है यहाँ पर ये आंसर की लिमिट 30 टू 40 वर्ड्स है। जो क्वेश्चन दिया है, Griffin was rather a lawless person, explain, यानी ग्रिफिन एक कानून तोड़ने वाला व्यक्ति था, स्पष्ट कीजिए। और अथवा में द थीव्स स्टोरी से दिया है, how can you say that Hari Singh was a successful thief, आप कैसे कह सकते हैं कि हरि सिंह एक सफल चोर था। आइए पहले इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर देख लेते हैं। Answer 21, Griffin was a lawless person in revenge he set fire to his landlord's house. Griffin एक कानून तोड़ने वाला व्यक्ति था, बदला लेने के लिए उसने अपने मकान मालिक के घर में आग लगा दी थी। In the big London store he open the boxes and wore warm clothes. Big London store में उसने बक्सों को खोलकर और गर्म कपड़े पहन लिए थे। He also consumed sweets and wine. उसने वहां पर मिठाइयां और शराब का भी सेवन किया था। In a theatrical company he attacked the shopkeeper. एक थिएटर की कंपनी में उसने वहां के दुकानदार पर हमला किया। He stole money from the clergyman's house. और वहां पादरी के मकान से उसने पैसे भी चुराए थे। अब जो अथवा वाला है हरि सिंह का, Hari Singh was a successful thief because the police could not arrest him. Hari Singh एक सफल चोर था क्योंकि पुलिस उसे कभी गिरफ्तार नहीं कर सकी थी। He took a new name every month. हर महीने वो एक नया नाम बदल लेता था। It kept him ahead of police and the former employers. इससे वो पुलिस और उसके पूर्व नियोक्ताओं से भी बचा रहता था। He could read men's faces so he never got fail in robbery. वो लोगों के चेहरे पढ़ सकता था, उसमें ये योग्यता थी, इसलिए वो कभी भी लूटने में असफल नहीं हुआ। He knew the art of flattery. वो चापलूसी की कला भी जानता था। Question number 22, answer any of the following questions in about 30 to 40 words. ये भी 30 से 40 वर्ड लिमिट के हैं और ये आपके सेकंड बुक रेजोल्यूशन से हैं। फीस्ट ऑफ द डेड से लिया है question, what happened after the older boy returned home empty handed. जब बड़ा लड़का खाली हाथ घर लौट आया तब उसके बाद क्या हुआ। और ये जो दूसरा क्वेश्चन दिया है वो रेजोल्यूशन चैप्टर से है। What is rain water harvesting, वर्षा जल संचयन क्या होता है। आइए इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर्स देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 के पहले का जो आंसर है, after the older boy had returned home empty handed all family members became sad.
जब वो बड़ा लड़का घर लौट आया खाली हाथ, तो घर के सभी सदस्य, परिवार के सभी सदस्य दुखी हो गए। His younger brother was eagerly waiting that he would bring something from the grocery shop. उसका छोटा भाई बड़ी उत्सुकता से इंतजार कर रहा था कि वो परचूनी दुकान से कुछ खाने की सामग्री लेकर आएगा, कुछ लेकर आएगा। The older boy started trembling with cold and fever. बड़ा लड़का सर्दी और बुखार से कांपने लगा। They had to sleep without food. और उन्हें बिना भोजन के ही सोना पड़ा। रेन वाटर हार्वेस्टिंग का देख लेते हैं। Rain water harvesting means collection of rain water. वर्षा जल संचयन का अर्थ होता है पानी, जो वर्षा का पानी होता है उसका कलेक्शन करना, इकट्ठा करना। The rain water on the roofs of the buildings can also be stored underground. जो छतों पर जो बरसात का पानी आता है उसे हम अंडरग्राउंड स्टोर कर सकते हैं। It stops the wastage of rain water. इससे जो बरसात का पानी बेकार बह जाता है वो उसकी रोकथाम हो सकती है। It is stored for the use in later times. ये बाद में काम आने के लिए इसको स्टोर किया जा सकता है। The underground water also raises water level. Underground पानी से पानी की जो लेवल है वो भी ऊपर आती है, वो भी बढ़ती है। क्वेश्चन नंबर 23 आपके जो गोल्डन रेज बुक के उससे लिए हैं और ये पहला क्वेश्चन है यहाँ पर आपके 23 का, give the character sketch of Noodle. ये आपके पहला ही चैप्टर है the book that saved the earth, यानी कि नूडल का कैरेक्टर स्केच लिखिए और इसका अथवा है पॉजिटिव हेल्थ चैप्टर से how do the animals keep themselves fit, जानवर उनको किस प्रकार फिट रखते हैं, स्वस्थ रखते हैं। जो नूडल का कैरेक्टर स्केच है उसमें लिखा हुआ है Noodle is the apprentice of Think Tank. Noodle Think Tank का प्रशिक्षु है। He is more intelligent than Think Tank. वो थिंक टैंक से भी ज्यादा बुद्धिमान है। He corrects Think Tank's mistakes very politely. वो थिंक टैंक की गलतियों को बड़ी विनम्रता से ठीक करता है। He knows, वो जानता है, more about the earthlings and their activities. वो प्रतिवासियों के बारे में और उनकी गतिविधियों के बारे में अधिक जानता है। Then Think Tank, Think Tank से। He is very clever and diplomatic to handle the situation. परिस्थितियों को हैंडल करने में, संभालने में वो काफी चतुर है और काफी व्यवहार कुशल भी है। इसका अथवा वाला देख लेते हैं। The animals keep themselves fit by trusting their own instinct. जानवर उनकी सहज प्रवृत्तियों पर विश्वास करके ही अपने आप को फिट रखते हैं। They eat only the required amount of food. वे केवल आवश्यकता हो उतना ही भोजन खाते हैं। And never suffer from obesity, और कभी भी मोटापे का शिकार नहीं होते हैं। They regularly lick the soil to get the exact amount of salt their bodies need. वे लगातार सोइल यानी मिट्टी को चाटते रहते हैं ताकि उनके जो शरीर को जितना नमक की जरूरत है उतना वो प्राप्त कर लेते हैं। आप चैनल के साथ बने रहें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.